किया है। न्यायमूर्ति विश्वनाथ रथ से विशेष बात की हमारे संवाददाता अजय मिश्र ने, आपको सुनाते हैं।
श्री जगन्नाथ धाम में भगवान जगन्नाथ के रत्न भंडार को खोलने की जो प्रक्रिया है उसकी सारी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और इस पूरी प्रक्रिया के लिए ओडिशा सरकार ने एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है जिसकी अध्यक्षता कर रहे हैं justice biswanath rath जी। इस वक्त हमारे साथ हैं। बहुत बहुत धन्यवाद न्यायमूर्ति हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये 1978 के बाद ये प्रक्रिया एक बार फिर से पूरी दुनिया के सामने है, तो थोड़ा सा बताएं कि ये प्रक्रिया क्या होने जा रही है, क्योंकि पूरी दुनिया को इसका बेसब्री से इंतजार है।
देखिए, ओरिजिनली जो जगन्नाथ का ज्वेलरीज एंड गहना है वो राजा का तत्वावधान में था। तो ब्रिटिशर्स के टाइम में उसको फीलिंग हुआ कि नहीं, ये ठीक से देखभाल नहीं होता है, तो टेम्पल को आग के अंडर लाया गया, तो उसका मैनेजमेंट कमेटी गठन किया गया। 1954 से मैनेजिंग कमेटी उसको देखभाल कर रहा है।
एक ये पॉलिटिकल मुद्दा भी बना कि जिस चाबी की आप बात कर रहे हैं वो चाबी गई कहाँ। अब मान लीजिए ये रविवार को तय किया गया है कि आप लोग फिर से रत्न भंडार खोलेंगे, चाबी का क्या होगा और अगर चाबी नहीं मिलती है तो फिर उस, उसमें क्या एसओपी आप लोगों ने बनाई?
2018 में खोलने का कोशिश किया गया। मंदिर का जो भीतर भंडार का अंदर रिपेयरिंग करने के लिए एएसआई टीम को हाई कोर्ट ने दिया था, डायरेक्शन दिया था, आप जाओ जाके उसको देखो, देख के उसको रिपेयर करो। तभी जाके उसमें एक अटेम्प्ट हुआ था कि उसको खोल के उसका अंदर देखेंगे क्या है हाल, उस हिसाब से आगे जाना है। तो तभी वो जो प्रक्रियाकरण हुआ, उसको काम के चाबी के जरिए खोलने का प्रक्रिया हुआ, तभी देखा गया कि जो चाबी आया है वो चाबी काम नहीं कर रहा है।
केवल इन्वेंट्री को खोलने का काम किया जाएगा, लेकिन यह भी था कि वहां पे लाइटिंग है या नहीं, उसकी सुरक्षा कैसे होगी, क्या सारी व्यवस्थाएं कर ली गई हैं, कमेटी वालों के लिए भी शायद कुछ प्रोटोकॉल्स बनाए गए हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताएं प्लीज।
चार काम है इसमें। ये जो प्रोजेक्ट है ये एक प्रोजेक्ट है, उसमें चार दिशा है। एक दिशा तो उसको खोलना, चाबी रहते हुए नहीं रहते हुए हम डिसीजन ले लिया कि चाबी मंगाएंगे, वो लोग चाबी देते हैं अच्छा है, उसमें कोशिश किया जाएगा, अगर खुलता है वो भी अच्छा है, अगर नहीं खुलता है तो तोड़ के खोलेंगे। तो ये एक दिशा है खोलने का। दूसरा है उसका मरम्मत का काम है, खोलने से उसका जायजा किया जाएगा कि उसका डैमेज प्रोस्पेक्ट क्या है। अच्छा, अगर हम मरम्मत को देंगे तो हमको वहां से भगवान का जो ज्वेलरीज एंड ऑर्नामेंट्स है, गोल्ड ऑर्नामेंट्स, उसको फिर कोई सिक्योर प्लेस को लेना है।
बहुत धन्यवाद बात करने के लिए, वक्त निकालने के लिए। तो स्पष्ट तौर पर यह कहा जा सकता है कि ये रत्न भंडार, श्री मंदिर का जो रत्न भंडार है उसको खोलने की जो प्रक्रिया है वो रविवार को ही संपन्न की जाएगी और उसके बाद उसके असेसमेंट का काम जो है वो कुछ और उसमें दिन लग सकते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो वायदा किया था और जो लोगों को ये गारंटी दी थी कि रत्न भंडार के दरवाजे खोले जाएंगे, उस पर तामील की जाएगी और ये काम रविवार को ही किया जाएगा।
कैमरामैन जगमोहन के साथ अजय मिश्र, DD News, जगन्नाथ धाम।